नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संजीव और आप लेखे हैं ब्लोग संजीव टेकनिकल दोस्तों यह है हमारे पास Realme का C15 Mobile जो की 4GB RAM और 64GB ROM के साथ हमने लिया है अब हम बात करेंगे इसकी डिस्प्लेय की तो यहां पे है 6.5 इंचिस की HT Plus डिस्प्लेय आज मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप C15 Realme की स्क्रीन को किसी भी Android TV या फिर Smart TV या फिर Wi-Fi Enable TV के साथ कैसे स्क्रीन कास्ट, मीरा कास्ट या स्क्रीन कर सकते हैं तो अगर आप जानना जाते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों तो दोस्तों यह है हमारे पास Realme C15 Mobile और इसकी स्क्रीन को हम शेयर करने जा रहे है अपने Android Enable TV जो की है Onida Smart TV उसके साथ वो कैसे होगा और कैसे आपको करना है किसी भी Wi-Fi Enable TV या स्मार्ट TV के साथ वो मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आप जाएंगे Mobile की Settings के अदर दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फोन की Wi-Fi को Enable कर देना है और इसके बाद आपके पैनल को आपने फुल कर देना है इसके आइकन एडिट आइकन को आपने क्लिक करना है यहाँ पे बहुत सारे आइकन्स उपर नीचे हैं अगर आपका Screencast यहाँ नहीं आ रहा है नीचे क यहाँ फिर Screens जो भी अवेलेबल हैं आपके Android TVs वो यहाँ पर डिस्प्ले कर देगा फिलाल मेरे एरिये के अंदर आपको सरफ Onida TV ही दिखाई दे रहा है जो की सामने लगा हूँ यह हमारा Onida Smart TV जो की Android version के साथ आता है हम इसको जैसे ही क्लिक करेंगे अवेलेबल डिवाइस को यहाँ पर Onida को मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर यह कनेक्टिंग करना शुरू कर दिया है और कुछी देर के बाद इसका जो कॉंटेंट जो डिस्प्ले है रियल्मी C15 की वो मिराकास्ट होकर के आपके Android TV यह स्मार्ट TV यह वाइफाई नेबल TV के ओपर डिस्प्ले हो जा जो कि आपके रियल्मी C15 के उपर डिस्प्ले हो रहा हो 6.5 इंचिस की डिस्प्ले के उपर जो भी डिस्प्ले हो रहा है उसको एक बिग स्क्रीन यहाँ के Android अनेबल TV यह वाइफाई अनेबल TV के उपर बिग स्क्रीन पे वाच करके इंटर्टेन हो सकते हैं दोस्तों आशा वीडियो के साथ तब तक लिए जाहीं दोस्तों